सावधान, तबाही मचाने आ रहा दाना तूफान 120 किलोमेटर की रफ्तार से मचेगी तबाही बंगाल ओडिशा में सुरक्षा की चेतावनी जारी तबाही से पहले स्कूल कॉलेज बंद, ट्रेने भी रद साइकलोन दाना ला रहा भयंकर बाढ़ बारिश आधुनिक्ता की अतिवाद में अंधा हुआ हमारा मानविय समाज लगतार परियावरन को नश्ट करता चला आ रहा है इस वज़े से प्राकरतिक आपदाएं भी लगतार बढ़ती चली जा रही है हाल फिलाल में देश दुनिया में आये तूफानी चक्रवाद इसके जीते जाकते उधारन है तो अब बंगाल की खाड़ी से उठने वाला चक्रवाती तूफान दाना अपना रौधर रूरूप दिखाने को बेताब है चक्रवाती तूफान दाना की वज़े से आज से 25 ओक्टूबर तक हर ओर अलर्ट है साइकलोन दाना का असर पच्चिम मंगाल से लेकर ओडिशा, बिहार और जारखन तक दिख सकता है मौसम विभाग ने भी हाई अलर्ट पर चेतावनी जारी की है इस बीच ओडिशा सरकार ने तटी जिलों में सकुलों को बंद करने की घोशना की है इन इलाकों में घरों को खाली कराने के तैयारियां भी शुरू कर दी गई है साइकलोन दाना के कारण सबसे अधिक विनाश का खत्रा मनरा रहा है ओडिशा के पुरी और पश्चिम बंगाल के सागर द्वीप में तूफान का लेंड़ फॉल होगा भारत मौसम विज्ञान विभाग के महानिदेशक मिर्तुंचे महापात्र ने कहा कि पुरी से लेकर पश्चिम बंगाल तट तक पूरे पूर्वी तट के चक्रवाती तुफान दाना से प्रभावित होने का अनुमान है आयम्डे के मताबिक बंगाल के खाड़ी के उपर बने गहरे दबाव के क्षेत्र के चक्रवाती तुफान में तबदील होने और 25 अक्टूबर की सुभा पुरी और सागर द्वीप के बीच उतरी ओडिशा और दक्षणी पश्चिम मंगाल के तटो को पार करने की आशंका है इस दौरान 100 से 110 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाई चलेंगी जो 120 किलोमीटर प्रति घंटा तक पहुँच सकती है नौर्ट्वेस्ट वर्ट्रेकर की चुपिश 24 अप्टबार नाइट और 25 अप्टबार आली मंडिंग का अंदर में हमारा पुरी शाव विस्वेंगार कोस्ट का पुरी अशागर आइलेंड का बीच में क्रॉस करने का चांसे से क्रॉस करने का टाइम में अमारा विंड का स्पीट रहेगा 100-100 केंपेज रस्टिंग में 120 केंपेज दर इसका प्रभाब में वेस्प्रिंगार में जो वर्णिंग जाड़ी किया है इसमें भारी से अप्ति भरी वर्षाद का प्रसिविरिटी है मिली जानकारी के मताबिक पश्चिम मंगाल में 24 और 25 अक्टूबर को पूर्व और पश्चिम मेदिनीपूर दक्षणी 24 परगना और जाड़ ग्राम जिलों में एक या दो जग्राम जिलों में पर भारी से बहुत भारी बारिश होने की संभावना है मौसम कार्याले ने ये भी कहा कि 24 और 25 अक्टूबर को को究 trip धावर भुगली उत्तर 24 पर गना पुरूलिया और बांकुरा जिलों में भारी से बहुत भारी बारिश होने की संभावना है आईमडी ने केंदरपाड़ा, कटक, नयागड, कंधमाल और गजपती जिलों में अलग-लग स्थानों पर तुफान और बिजली गिरने के साथ भारी से भारी बारिश का औरेंज अलर्ट जारी किया है। तो ओडिशा सरकार ने लगभग 800 चकरवात आश्रे केंदर तयार रखी हैं, जिन में सम्वीदन शील इलाकों से निकाले गए लोगों को रखा जाएगा। पंजाब के भटिंडा से NDRF की टीम आवशक उपकरणों के साथ भूमनेश्वर रवाना हुई। इस बीच साथवी बटालियन NDRF भटिंडा के सहाय कमांडेंट पंकर शर्मा ने कहा कि चकरवात बचाव अभियान और बाढ़ जल बचाव अभियान के लिए हमारे पास सामगरी और निकासी वित्रित करने के लिए जिला पृशासन की मदद करना है। हम जो डिस्टिक्ट हमें भी डिप्लोइं हूए है वो पूरी जगतशीतपुर, कंदरा पाड़ा, भद्रा और जजचपुर। जज़पूर हिमारे पास साइकलोन को है साइकलौन से रिएड Tibcius से रिलेटिड और तुख्रट वाटर रेस्कुन से जो सटेंडर हमारे से ठैटर्ट हैं टिडीर फीर कोमटि हम वह सब इक्यूी खरी करने हैं इस प्रेश्ट यह Square नहीं जो भी साइकलों से जो भी डैमेज होगा उस डैमेज को जो भी हमें डिस्टिक अडिमिस्टेशन या जो भी लोकल की तरफ से जो इंफोर्मेशन होगी हम उसके अकॉर्डिंग हमारी टीम वहां रिस्पॉंड करेगी हमारा मेन जो टास्क है जो हमारा मेन है वो लोगों की जान बचाना और उन्हें सुरक्षे दिस्थानों पर पचाना हुगा। प्रदान करने का हर संभव प्रयास करना चाहिए। क्रिती के प्रहार से एक बार फिर हाहकार मचने वाला है। प्रशासनिक स्थर से लेकर सभी लोगों को सतर्क कर दिया गया है। नजाने ये तोफान अपने साथ कितनी तबाही लेकर आएगा। बिरो रिपोर्ट पंजाब के स्री टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए। कैंनल वीडिकेशन के लएगा।